दोस्तों, एक वक्त था जब टीवी पर फिल्म स्टार्स की मौजूदगी नामात्र की होती थी, लेकिन बीते कुछ सालों में वो ना सिर्फ टीवी पर फिल्म प्रमोशन के लिए आते हैं, बल्कि कुछ तो रियलिटी शोज को जज भी करते हैं। salman khan से लेकर करीना कपूर खान और शिल्पा शेट्टी तक कई रियलिटी शोज के जज हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस काम के लिए उन्हें कितनी फीस मिलती है? अगर नहीं तो हमारी ये रिपोर्ट देखिए। जी हाँ, इस रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं रियलिटी शो को जज करने के लिए ये स्टार्स इतनी फीस वसूलते हैं। सबसे पहले बात करें बॉलीवुड के भाईजान salman khan की, तो बिग बॉस 13 के समय खबर आई थी कि salman khan को थर्टीन्थ सीजन के लिए हर एपिसोड के लिए 13 करोड़ की फीस दी जाती है। जी हाँ दोस्तों, इस हिसाब से देखें तो सिर्फ तेरहवीं सीजन के लिए ही salman khan ने 200 करोड़ की कमाई की। हर सीजन के लिए सलमान की फीस बदलती रहती है और बताया जाता है कि 12वें सीजन के लिए सलमान ने एक दिन के शूट के लिए, जी हाँ दोस्तों, एक दिन के शूट के लिए 11 करोड़ चार्ज किए थे। जी हाँ भाई, बॉलीवुड की बेबो girl Kareena Kapoor dance India dance battle of the champions के लिए करीना कपूर को हर एपिसोड की 3 करोड़ रुपए बतौर फीस दिए गए हैं। इस डांस रियलिटी शो के जरिए करीना ने टीवी पर डेब्यू किया था। शो में वो जज बनी थी। वही बात करें जैकलिन फर्नांडिस की, तो जैकलिन अपनी फिटनेस को लेकर सुर्खियों में रहती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि जैकलिन फर्नांडिस ने एक डांस रियलिटी शो जज किया था, जिसके लिए उन्होंने बतौर फीस 9 करोड़ वसूले। जैकलिन झलक दिखला जा 9 में जज रोल में दिखी थी। अब दोस्तों बात करें बॉलीवुड के धक धक गर्ल की, यानी कि माधुरी दीक्षित की, तो माधुरी दीक्षित ने झलक दिखला जा जैसे डांस रियलिटी शो को जज किया है। टीवी पर फिक्शन की दुनिया में ना जाकर माधुरी ने डांस रियलिटी शो को जज करने का फैसला किया और रिपोर्ट्स के मुताबिक शो के 7वें सीजन तक उन्हें हर एपिसोड के 1 करोड़ फीस मिलती रही। जी हाँ दोस्तों, अब बात करें मलाइका अरोड़ा खान की, तो मलाइका अरोड़ा खान ने कई शोज जज किए हैं। अब बात करें उनके इंडियाज गॉट टैलेंट की, तो जज की भूमिका में वो दिखी थी और उन्होंने सीजन जज करने के लिए 1 करोड़ रुपए मिले थे। जी हाँ दोस्तों, क्या आपको dance reality show just dance याद है? बताया जाता है कि इस शो को जज करने के लिए ऋतिक रोशन ने 2 करोड़ रुपए हर एपिसोड चार्ज किए थे। वहीं शिल्पा शेट्टी की बात करें तो शिल्पा शेट्टी टीवी पर कई रियलिटी शोज जज कर चुकी हैं। नच बलिए से लेकर जरा नच के दिखा, झलक दिखला जा और सुपर डांसर जैसे डांस रियलिटी शोज वो बतौर जज दिखी है। इनके लिए शिल्पा शेट्टी की फीस भी हाई फाई रही है। बताया जाता है कि सुपर डांसर के पहले सीजन के लिए उन्हें 14 करोड़ की फीस मिली थी। तो देखा आपने, ये थे कुछ ऐसे सितारे जिन्हें जज बनने के लिए इतनी बड़ी रकम और इतनी मोटी रकम दी जाती है। जिस तरीके से Bollywood Stars फिल्मों से तो करोड़ों कमाते ही हैं, साथ ही ये रियलिटी शो जज करके भी करोड़ों कमा लेते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है और आप क्या सोचते हैं ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड की ऐसी रोचक खबरों के लिए आप बने रहें Bollywood Break के साथ।